वेल दोस्तों इस सीरीज के पिछले दो वीडियो मैं आपको बताया था सर्वर और फाइल सर्वर के बारे में वेल तो यह सीरीज का तीसरा वीडियो जहाँ हम आज बात करने वाले हैं प्रिंट सर्वर के बारे में वेल जानने के रहें बने रहें इस वीडियो में पुरा एंड तक कि मैं आज आपको बताने जा रहा हूं इसी के बार में वेल तो रादे रादे नमस्कार दोस्तों मैं सुदीप स्वागत करता हूं अब सबका एमचेक डिव्यूज के कॉट ब्राइंड न्यू वीडियो में तो मिलते हैं आपसे इस चोटे से इंट्रो के बत तो दोस्तों अब आते सीधा question पे print server होता क्या है वेल दोस्तों किसी भी computer network में print server या printer server एक वो तरह का server होता है जो printers को client computer के साथ connect करते हैं किसी भी network के जरीए जैसे land वगएरा वगएरा इसका काम होता है print signal को receive करना और उसी signal को भेजना इसे dedicated printers को जिसके लिए वो command मौझूद है तो यार एक example से मैं आपको समझाता हूँ दोस्तों suppose आपके office में एक printer है और वो printer आपके office के land network से connected है तो अगर आप उस printer से कुछ भी print करवाना चाहते हो तो simply आप उस printer को select करके उसे असानी से कर सकते हो ऐसे में वो जो print command आप देते हो क्या वो directly जाता है अपने printer पे नहीं तो यहाँ पे बीच में जो सारा communication होता है वो होता है print server के मदद से दोस्तों आपने जिस command को भेज दिया वो accept करता है पहले हमारा print server और वो print server उस command को भेज देता है उस dedicated printer को जिसके बाद आपका document या फिर आपका data असानी से वो printer के जरीए print होता है दोस्तों print server basically होता है दो तरह के सबसे पहला है internal print server और दूसरा होता है external print server internal print server में जो printing होता है वो होता है wireless तरह के से आपने बहुत सारे आज कल printers को देखे होगे कि जिनमें wireless का feature available है और जिसके जरीए आप wireless printingером असानी से कर सकते हो और external print server में आपको मिल जाता है USB cable जिसके जरीए आप आपसानी से printing कर सबते और आजकल आपने बहुत सारे printers को देखा होगा कि